नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किड्नी में होने वाले दर्द यानि की किड्नी पेइन के बारे में दोस्तो आपकी किड्नी आपके पेट के पिछले हिस्से में पसली के नीचे रीड के दोनों और स्थित होती है और kidney का दर्द उन गंबिर दर्दों में से एक है जिसे आप अनुभव कर सकते हैं और अगर आपके बाजू में या पीट के मध्य से उपरी हिस्से में दर्द हो रहा है तो यह kidney में दर्द की समस्या हो सकती है हाला कि इसका यह मतलब नहीं है कि आपकी kidney खराब हो चुकी है polycystic kidney disease, urinary tract infection और kidney में infection ऐसे एहम कारण है जिनकी वज़र से kidney में दर्द होता है वही kidney में दर्द का इलाज इस बात पर निर्बर करता है कि आपको किन कारणों से kidney में दर्द हो रहा है तो आज इस वीडियो में आपको kidney में दर्द होने के कारण और उसके इलाज के बारे में आपको बताएंगे दोस्तो सबसे पहले तो हम जानेंगे कि kidney में जो यह दर्द होता है इसके आपको लक्षन क्या देखने को मिलते हैं दोस्तों बहुत बार ये देखा गया है कि किड़नी के दर्द के साथ पीट के केवल एक तरफ दर्द मैसूस होता है अगर दोनों किड़नी प्रभावित है तो दर्द दोनों तरफ होगा किड़नी जो है वो शरीर के आवश्यक रसायनों और पानी का संतूलन बनाये रखने का काम करती है और अच्छी तरह से काम करने पर वे शरीर की जरूरतों को पूरा करती है और शरीर उस चीज से छुटकारा पा लेते हैं जिसकी उसे जरूरत नहीं है तो दोस्तों इसके लक्षणों की बात करें तो जैसे की पेशाब में खून आना, बुखार और ठंड लगना, लगातार पेशाब आना, दस्त और उल्टी होना, दर्द जोना, जो की आपकी कमर तक फैलता हो, साथ ही साथ पेशाब करते समय दर्द या जलन होना, बुखार आना, मुत्र में रक्त या प्रोटीन का आना, या फिर हाथों और पेरों की सूजन और आखों के आसपास सूजन होना, अब दोस्तों हम जानेंगे कि किड्नी में जो ये दर्द होता है, इसके क्या कारण है, यानि कि किड्नी में दर्द क्यों होता है, दोस्तों किड्नी में रक्त के ठक्के होना, स्टॉन होना, ब्लेडिंग होना, इन्फेक्शन, PKD और यूरिन इन्फेक्शन कुछ ऐसे महत्वपूर्ण काराण है जिससे कि आपको किड्नी में दर्द हो सकता है तो इन सारे काराणों के बारे में हम विस्तार से जानेंगे दोस्तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं किड्नी में होने वाले इन्फेक्शन की दोस्तो किड्नी यानि की गुर्दे में इन्फेक्शन फैलने की वज़र से भी आपकी किड्नी में दर्द हो सकता है जब बैक्टरिया आपकी किड्नी में प्रविश करता है तो यह infection का कारण बन सकता है किड्नी infection का कारण बनने वाले बैक्टरिया आम तोर पर आपके मुत्रपत के द्वारा शरेरे में प्रविश करते हैं और किड्नी में इंफेक्शन एक समय में एक किड्नी या फिर आपके दोनों किड्नी को प्रभावित कर सकता है किड्नी के इंफेक्शन का जल से जल्द इलाज करना बहुत जरूरी है किड्नी के इंफेक्शन का अगर समय पर इलाज नहीं कराया गया तो इससे आपकी किड्नी खराब हो सकती है साथ ही इसकी वज़से शरीर के अन्य हिस्से भी प्रभावित हो सकते है और इसलिए इस समस्या का समय पर इलाज बेहद जरूरी है दूसरा जो दोस्तों काराण है PKD यानि की पीकेडी हो सकता है सिश्ट जो है वो बड़े हुने पर यह शरीर के टिशू को नुकसान पहुंचाने लगते और जिसकी वज़ा से व्यक्ती पॉलिसिस्टि किड़नी डिजीज के चपेट में आ सकता है PKD जो है वो chronic kidney disease का कारण बनता है और जिसमें व्यक्ति की kidney भी फैल हो सकती है दोस्तों PKD जो है वो दो प्रकार के होते हैं autosomal dominant PKD और autosomal recessive PKD autosomal dominant PKD सिर्फ kidney में cyst बढ़ने की वज़ा से होता है तो दोस्तों urinary tract infection आपके urinary system के किसी भी हिस्से में होने वाला infection है और इसकी वज़े से आपकी kidney, ureters, bladder और urethra प्रबावित हो सकते हैं पुरुशों की तुल्ला में महिलाओं में UTI होने का खत्रा अधिक होता है और यह समस्या काफी दर्दनाक हो सकती है वही अगर UTI की समस्या kidney में फैलती है तो यह गंबेर स्थिती उत्पनक कर सकती है और इन समस्याओं के अलावा गुर्दे में रक्त के ठक्के होना kidney stone और kidney में bleeding की वज़े से भी आपकी kidney में दर्द हो सकता और इस थिती में आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है ताकि समय पर इसका इलाज शुरू किया जा सके और अब हम दोस्तों जानेंगे kidney में होने वाले इस दर्द के इलाज यानि की treatment के बारे में तो दोस्तों kidney में दर्द का इलाज इस बात पर निर्बर करता है कि आपको किन कारणों से kidney में दर्द हो रहा है अगर आपके शरीर में infection की लक्षन दिखते हैं तो डॉक्टर आपको urine test की सला दे सकते हैं वही आपकी kidney में दर्द के कारणों का पता लगाने के लिए आपको ultrasound या फिर CT scan करवाने की भी सला दे सकते हैं और इन परिक्षनों के जरीए kidney में दर्द का कारण पता लगा कर डॉक्टर जो है वो इलाज शुरूग कर सकते हैं ऐसे की बात करें kidney infection के इलाज की तो दोस्तो kidney infection का इलाज antibiotic दवाओं से किया जाता है kidney में infection होने पर डॉक्टर आपको एंटिबायोटिक दवा लेने की सला दे सकते हैं एंटिबायोटिक की दवा सबसे सामन्य मरीज को दी जाती और इसके बाद जब परिक्षन में infection की जाँच होती है तो infection के प्रकार के आदार पर आपको डॉक्टर जो है कुछ अलग-अलग एंटिबायोटिक दवाईयां दे सकते हैं वही अगर आपकी स्थिती काफी गंबिर है तो डॉक्टर होस्पिटल में admit होने की भी सला दे सकते हैं और इतना ही नहीं अगर kidney में infection आपके मुत्रपत के आकार या फिर किसी समस्या की वज़े से हुआ है तो इसे भविश्य में रोकने के लिए डॉक्टर आपको सरजरी करवाने की भी सला दे सकते हैं दोस्तो बात करें polycystic kidney disease के इलाज की तो दोस्तो polycystic kidney रोग की गंबिरता एक क्यक्ति से दूसरे वक्ति में अलग-अलग होती है और यहां तक की एक ही परिवार के सदस्यों में भी इसकी गंबिरता अलग-अलग हो सकती है अक्सर जो है पीकेडी से ग्रसीत 55-500 वर्स की आयू के रोगियों में गुर्दे की बिमारी अंतिम चरण तक पहुँच जाते हाला की पीकेडी वाले कुछ मरीजों में इसके हलकी लक्षण भी दिखते हैं और ऐसे में इन लक्षणों को पैचान कर समय पर इलाज करके पीकेडी के अंतिम चरण तक पहुँचने से रोका जा सकता है पॉलिसिस्टिक किड्नी रोक के उपचार में लक्षणों और इसकी जटिलताओं को कम करके प्रारम भी कवस्ता में इसका इलाज करने की कोशिश की जाती है और दोस्तो बात करें UTI के इलाज की यानि की यूरिनरी ट्रेक्ट इन्फेक्शन के इलाज की तो दोस्तो डॉक्टर जो है वो आम तोर पर UTI का इलाज एंटिबायोटिक दवाओं के जरीए करते हैं और साथ ही आपको अधीक पानी पीने की सलाद दे सकते हैं तो दोस्तो किड्नी में इन्फेक्शन, PKD, यूरिन इन्फेक्शन कुछ ऐसे महत्पून काराण है जिससे कि आपको किड्नी में दर्द हो सकता है और इस तरह की समस्याओं का खुच से इलाज ना करें बलकि किन कारणों से किड्नी में दर्द हो रहा है उसको जानने की करें और डॉक्टर से सला ले और ध्यान रखे कि किड्नी में दर्द को नजर अंदाज ना करें इससे आपकी समस्या और भी अधिक बढ़ सकती है और साथ ही डॉक्टर द्वारा दिये गए सभी दिशा निर्देशों को अच्छ से फॉलो करें तो दोस्तों आज की इस वीडियो की नॉटिफिकेशन सबसे बिल आपको मिल सके थैंक्स फॉर यूर टाइम